इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सब से पहले देखने के लिए इससे पहले राष्ठ ठाकड़े की पार्टी में चार रंगों का जंडा था जिसमें भगवा, नीला, सफेद और हरा रंग का था अब एवनेस भगवे में रंग गई है बाल ठाकड़े की जेंती की मौके पर इस अधिवेफन का आयोजन किया गया है यहां उन्हें याद कर मार राष्ठ नौणिर्मान सेना हिंदुत्व की रा पर चल पर है माराठी के मुद्दे के साथ राष्ठ ठाकड़े माराष्ठ हिंदुत्व की राजनिती का चेहरा बनने जा रहा है राष्ठ ठाकड़े ने इस भगवा जंडा लॉंच करते वे कहा कि हिंदू हिर्दय समराठ बाल ठाकड़े का मैं अभिवादन करता हूँ कुछ कारे करता अभी पहुचने वाले हैं मैं उससे पहले पार्टी का नय जंडा आपके सामने रखता हूँ साम को मैं विस्तार से बात करूँगा मुंबई के गोरे गाउं में आयोजित इस महा अधिवेशन में राष्ठ ठा पार्टी में उद्दव ठाकड़े के बेटे आदित भी सिक्षा छेत्र और चातर संगतन समाल रहे हैं उफीत तर्च पर अमिट ठाकड़े में सक्ड़े हुए हैं उन्हें भगवा सौल देकर सम्मानित किया गया है वहीं सत्ता के लिए सिर्षना के कॉंग्रेस और NCP के वीर सावरकर की पोटो मंच पर लगाई गई वहीं इस महा अधिवेशन में MNS कारेकरता जय भवानी जय सिवाजी के उद्गोस करते दिखे इस महा अधिवेशन में MNS के पदादिकारी अविनास जादव ने राज ठाकड़े को नए हिंदू हिर्दय समराठ कहा अविनास ज जंडे पर शिवाजी महाराज के साफनकाल की राजमुद्रा है जंडे पर छतरपती शिवाजी महाराज की राजमुद्रा लगाई गई है और नीचे बड़े अक्षरों में महाराष्ट नवनिर्मान सेना लिखा गया है इस राजमुद्रा पर संस्कृत में लिखा है इस ख़बर में अभी के लिबफ इतना ही आप MNS के इस नई जन्डे के बारे में क्या गरन चाते हैं आप हमें वीडियो के कमेंड में जरू बताएं साथी साथ वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा सेयर करें धन्यवाद